Hello friends, दोस्तों आज का टॉपिक है कि future value कैसे कैलकुलेट कराते हैं हम लोग excel में। तो पहले future value समझ लेते हैं होता क्या है। दोस्तों मान लीजिए आपने पचास हज़ार की फिक्स डिपॉजिट कराई है किसी बैंक में और आपको सात परसेंट से इंटरेस्ट मिल रहा है, तो पाँच साल बाद आपको कितना पैसा मिल जाएगा। तो इसको जो पाँच साल बाद जो हमको पैसा मिलेगा उसी को कहते हैं हम लोग future value. और जितना हमने इन्वेस्ट किया है उस future value को पाने के लिए उसको हम कहते हैं प्रेजेंट वैल्यू। मीन्स इसका मतलब क्या हुआ, जो पचास हज़ार आप जो दे रहे हो वो हो गया आपका प्रेजेंट वैल्यू, और जो पाँच साल बाद आपको मिलेगा इंटरेस्ट लग लग के उसको कहते हैं future value. तो अभी हम लोग सिंपल देख लेते हैं कि कैसे कैलकुलेट कराएंगे future value. तो मान लीजिए पचास हज़ार ये मैंने इन्वेस्ट किया, फिर डिपॉजिट कराया किसी बैंक में और सात परसेंट से ये मुझे इंटरेस्ट मिल रहा है। तो पहले साल मुझे कितना मिलेगा, सबसे पहले फिफ्टी थाउजेंड प्लस फिफ्टी थाउजेंड का सेवन परसेंट, तो इतना मुझे ये रिटर्न मिलेगा फर्स्ट ईयर। जब मैं इसको ड्रैग करा दूंगा यहाँ पे इस तरीके से तो आपको ये आखिरी में दिखा देगा कि आपको ये कितना पैसा मिलेगा। ये देखिए दोस्तों, इस पर अब लग गया है सेवन परसेंट, तो जो मुझे मिलेगा पाँच साल बाद वो मिलेगा सत्तर हज़ार एक सौ सत्ताईस रुपये। तो इसका फॉर्मूला मैथमेटिक्स में क्या होता है दोस्तों, मैथमेटिक्स में आप लोगों ने पढ़ा होगा कि फॉर्मूला उसका होता है future value equal present value multiply by one plus R की पावर टी। अब इसमें fv का मतलब है future value, pv का मतलब है प्रेजेंट वैल्यू, आर का मतलब है इंटरेस्ट रेट और टी का मतलब है टाइम, कितने टाइम के लिए वो आप डिपॉजिट करा रहे हो। तो इस फॉर्मूले से भी हम लोग देख लेते हैं कैलकुलेट करा के कि क्या हमारी एग्जैक्ट अमाउंट आ रही है कि नहीं आ रही है। उसके बाद हम चलेंगे अपने फंक्शन पे, तो क्या करेंगे, इक्वल का साइन लगाएंगे। उसके बाद प्रेजेंट वैल्यू हमारी कितनी है, फिफ्टी थाउजेंड, हमने यहाँ पे टाइप कर दिया है। उसके बाद मल्टीप्लाई का साइन, ब्रैकेट ऑन किया, वन प्लस इंटरेस्ट रेट हमारा है सेवन परसेंट, ब्रैकेट ऑफ किया। पावर जो लगाते हैं excel में वो उस तरीके से लगाते हैं, ये है पावर का साइन। उसके बाद टी नंबर ऑफ पीरियड कितना है हमारा यहाँ पे दोस्तों फाइव, और एंटर कर देंगे। तो देखोगे आप फॉर्मूले से भी यही सेम अमाउंट आ रही है एग्जैक्ट। जब आप इसको थोड़ा सा राउंड डाउन कर दोगे तो ये आपको सेम अमाउंट यहाँ पे मिलेगी। मैं इसको येलो कर देता हूँ दोनों को। तो अब यही चीज़ हमें करनी है excel पे। तो excel में फॉर्मूला क्या होता है दोस्तों, excel के लिए फॉर्मूला होता है हम लोगों का fv।
तो इसको थोड़ा सा मैं स्मॉल कर देता हूँ इस शीट को, जिससे समझ में आए। तो फॉर्मूला एक बार देख लीजिए क्या है। इक्वल टू हम लोग लगाएंगे fv, और जैसे ही आप लोग ब्रैकेट ऑफ करोगे तो यहाँ पे कुछ चीज़ें बताएगा। सबसे पहले रेट, तो जो हमारा इंटरेस्ट रेट है, जो हमारा आर है, उसी को हम लोग रेट बोलते हैं। उसके बाद आ रहा है N P E R. N P E R क्या है, नंबर ऑफ पीरियड है दोस्तों। जो हमारा ये टी है वही है N P E R. Number of period मतलब कितने साल के लिए आप वहाँ पे डिपॉजिट कर रहे हो। पी एम टी, यहाँ पे हम लोग कोई भी अभी ई एम आई टाइप की नहीं दे रहे हैं, हम लोग फिक्स करा रहे हैं, इसलिए हम लोग यहाँ पे पी एम टी को क्या करेंगे, इग्नोर कर देंगे। और प्रेजेंट वैल्यू जो हमारी है वो है हमारी फिफ्टी थाउजेंड। तो कैसे करना है, सेवन परसेंट है, पहले आप ये लिख दोगे और आप टाइप भी कर सकते हो। और ये मैंने अमाउंट कुछ यहाँ पे लिख रखी है, फिगर्स लिख रखी है, तो मैं इसको सेलेक्ट करा लेता हूँ। तो ये सेवन परसेंट मैंने यहाँ पे सेलेक्ट करा लिया है रेट। एन पी ई आर का मतलब number of period, number of period है हमारा फाइव, तो ये डी सिक्स में लिखा हुआ है। और पेमेंट हमने कुछ नहीं की है, इसलिए हम लोग इसको रहने देंगे। और यहाँ पे प्रेजेंट वैल्यू, प्रेजेंट वैल्यू मतलब हम लोग इन्वेस्ट कर रहे हैं, इसलिए इसको माइनस में देना पड़ेगा। तो माइनस हम लोग यहाँ पे फिफ्टी थाउजेंड सेलेक्ट कर लेंगे। और ब्रैकेट ऑफ करके जैसे ही आप एंटर करोगे तो यहाँ पे आपको ये future value निकाल के दिखा देगा। तो ये आपकी future value हो गई दोस्तों। तो इस तरीके से हम लोगों ने ये excel में सीखा कैसे करते हैं। तो मैं आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारा पेज फॉलो कर लीजिए excel with Mukul. और हाँ दोस्तों, अगर आपको डिटेल में वीडियो सीखनी है, डिटेल में कोई चीज़ सीखनी है, तो हमारा आप यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं excel with Mukul. तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद, गुड बाय दोस्तों।